दिखाऊं क्या?
दिखा ना।
देख मैं दिखा दूंगा।
दिखा ना।
अरे मैं दिखा दूंगा तेरे को।
अरे बोलता क्या है? दिखा, हाथ लगा के दिखा ना।
अबे अबे जा रे चल बहुत अरे बहुत देखे।
अरे क्या है? मर देख के क्या है तू?
आज तुझसे जो कहना है कहने दे, मेरा दिल तेरे पास रहने दे। आप सोच रहे होंगे मैं ये गाना क्यों गा रहा हूं। वैसे मैं अलग अलग गाने गाता रहता हूं, मगर इस गाने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। दोस्तों, आप लोगों ने एक मूवी देखी होगी हंगामा, जिसके अंदर आफ्ताब शिवदासानी और अक्षय खन्ना के बीच में जब झगड़ा हो रहा था तो वो दोनों इस तरह की बात करते, लगाना लगाना, दिखाना दिखाना, मेरे को जानता नहीं है तू दूंगा, मैं दूंगा, तू जानता नहीं है मेरे को मैं क्या कर सकता हूँ, छू के दिखा, छू के दिखा। तो कुछ इस तरह का झगड़ा दिखा निशांत और शहजाद के बीच में। दोस्तों, इन दोनों की दुश्मनी बहुत ही मजबूत और पक्की होती जा रही है। वहीं पर गुट भी बन चुके हैं जो क्लियर क्लियर दिख रहे हैं कि दो टीम्स बन गई हैं। टीम की फाउंडेशन करनी शुरू की वहां से रुबीना ने और यहां से शुरू की Nikki tamboli ने, और इन दोनों लड़कियों ने अपनी टीमों को बहुत मजबूत तरीके से बना दिया है। दोस्तों, बाकी जब तक वो घर के अंदर नहीं आई थी तब तक निक्की अपनी मनमानी कर रही थी, लेकिन अब अभिनव भी पूरी धार लगा चुके हैं। रुबीना के साथ वो पूरा का पूरा गेम खेलते हैं। अभिनव कंटिन्यूसली लोगों को फीड करते रहते हैं, दिमाग डालते रहते हैं कि इतनी आसानी से बेवकूफी होती हुई अपनी आंखों के सामने मत देखो। और वहीं रुबीना तो क्लियर क्लियर स्टैंड लेकर के सामने आ जाती है कि अरे नहीं होने दूंगी, खाना नहीं बनेगा घर के अंदर, मैं देखती हूँ कैसे होगा। चाहे आप कचरों वाली बात, कचरे वाली बात को ले लो, वहीं जैसे उन्होंने आज डिसाइड किया दोनों पति पत्नी ने मिलकर के खाना नहीं बनाएंगे हम लोग, नहीं नहीं जान अपन दोनों अपना खाना बना लेंगे, नहीं बनाएंगे। वहीं पर जो जान, जिसमें इतनी जान दिख नहीं रही खेल के हिसाब से, मगर फिर भी उस जान ने लोगों को, यानी निशांत को ये कहा कि निशांत ये दोनों पति पत्नी है ना, दोनों अलग ही टेंजरीन में चले जाते हैं, अलग ही गेम को लेके चले जाते हैं, लेकिन ये दोनों करते बहुत ज़बरदस्त हैं। वहीं पर रुबीना, ओ सॉरी, वहीं पर निक्की ने भी अपनी टीम को इतना मजबूत बना लिया है कि वहां पर एक पक्का पैक बन गया है, जिसके अंदर राहुल वैद्या, Nikki tamboli और निशांत तो परमानेंट हैं ही हैं, और आधा इधर आधा उधर है तो तेरा पूरा जान, मगर उसकी जान में जान आ ही नहीं रही क्योंकि उसको जान जितनी इज्जत मिल ही नहीं रही है। मतलब जान बेचारा करना बहुत कुछ चाहता है। अच्छा मैं ये पहन लेता हूँ ना, शायद अच्छा दिखेगा, यहाँ पड़ा ही है तो एक्सेसरीज पड़ी हूँ और पहन लो तो थोड़ी ठीक ही दिखती है, स्टाइलिश दिखेगी। तो जान पूरी कोशिश कर रहा है, मगर जान का प्यार वह है ही नहीं, मैं तेरे को चाहती नहीं हूँ, तू मेरा दोस्त है। फिर जब काम पड़ता है तो कहती है जानो जान तेल लगा दो। अरे उस लड़के से बार बार ऐसे तेल लगवाओगे, उसने तो आज खुल के कह दिया, इजहार मोहब्बत कर दिया, बोल दिया I love you. मैं तो इससे लाइक से ज़्यादा करता हूँ, प्यार करता हूँ। और वहीं पर निशांत, क्या ये भी तुमसे प्यार करती है, ये भी तुमसे प्यार करती है, इसने बोला, इसने बोला क्या कि ये भी प्यार करती है, ये गलत है, तुम इसको ऐसे नहीं कह सकते, मैं सबका दोस्त हूं। मतलब वहीं पर डिप्लोमेटिक होते हुए उसने क्या बोला, मैं सबका दोस्त हूं, कोई नया पुराना नहीं होता, टीम है, अपन सब एक दूसरे के दोस्त हैं। और वहीं पर जिस खिलाड़ी के लिए हम बहुत ज़्यादा तारीफें कर रहे थे, राहुल वैद्या के लिए, उसने बहुत ही बड़ा कचरा कर दिया आज, बहुत ही बड़ा कचरा कर दिया। और क्लीन स्वीप मारते हुए, क्लीन स्वीप मारते हुए इजाज भाई ने यह बता दिया बंदे में है दम, वंदे मातरम। और जबरदस्त तरीके से खेला। वीकेंड का कंटेन भी मिल गया, कंटेन भी मिल गया कि वीकेंड पर आकर के सलमान सर बोलेंगे इसको बुड्ढा बोला, इसको बुड्ढा बोला, फिर तो बुड्ढा तो मैं भी हूं। हा? क्या उम्र है एजाज तुम्हारी, क्या उम्र है? हम्म, मेरे से दस साल छोटा है ये तो, फिर फिर तुम मुझे क्या बोलोगे अगर इसको ही बोलोगे दादाजी? हाँ, एज इज द नंबर, हाँ समझा क्या? तो ये बहुत बड़ी राहुल ने गलती कर दी, बिकॉज राहुल ना पकड़ पा रहा था, ना पहुंच पा रहा था, ना छू पा रहा था। Tremendous energy by the clear sweep by Eijaz Khan and the tremendous inning played by Eijaz Khan and clear knockout on ten balls fifty. तो क्लियरली जबरदस्त वाला गेम खेल के एजाज सामने आए। दोस्तों एजाज भाई के बारे में बात करनी पड़ेगी कि ये एक जबरदस्त आदमी है यार, फुल ऑन पैकेज है। ये कैमरों से बातें करता है, ये इमोशनल स्टोरीज भी करता है, पास्ट बड़ा खतरनाक है। अभी करंट में ये अपनी जिंदगी में एक सोलो वॉरियर है, अकेला रहता है कुछ डॉग्स के साथ में। मैंने इनका एक एपिसोड देखा, आप में से किसी कमेंट पढ़ने के बाद जज्बात एक आया था, उसके अंदर अगर आप देखेंगे तो आप बहुत ज़्यादा जज्बाती हो जाएंगे जब आप एपिसोड देखेंगे एजाज का। एजाज की फैमिली का पीछे ग्राउंड बहुत ज़्यादा, मतलब हम क्या इनको शब्दों को नाम दें, बहुत ज़्यादा सीसो वाली फैमिली से आए हैं, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रही है इनकी पर्सनल लाइफ। लेकिन इन्होंने अपनी सिस्टर को जब तेरह साल की उम्र में पहली बार देखा और अपनी सिस्टर को इतने अच्छे से पाल पोस के पाल पालन पो, पाल पोस करके उन्होंने उनकी शादी करवाई है। ये बहुत एक ज़बरदस्त चीज़ है। आदमी बहुत ज़्यादा भावनात्मक है, बहुत ज़्यादा भरा हुआ है, बहुत कुछ इसके अंदर है, एक ज़बरदस्त वाला कंटेन है और धीरे धीरे करके बाहर आएगा, बहुत मज़ा आने वाला है दोस्तों। देखिए आप कितने सारे ट्वीट में ट्विस्ट हमें अब तक दिख चुके हैं इनके। जब हमें वो फ्लर्ट करते हुए, मस्तियां करते हुए निक्की के साथ दिख रहे थे, हमें लग रहा था ये आदमी बाहर कुछ और क्या कर रहा है, बहुत इजीली लड़की के साथ में आ रहा है, लेकिन वो निक्की से दूर हो गए, निक्की के हरकतें उनको समझ में नहीं आई। तो Pavitra puniya उनके पास आई, देखा जाए तो वो अगर चाहते हैं कि अब तो या गेम को कुछ ना कुछ मिल सकता है तो मैं पवित्रा के साथ में सीन बना लेता हूं, वो बंदा पवित्रा से दूर हो गया। आप समझो खेल खेलते समय उसने एग्री किया कि मुझे टास्क समझ में नहीं आ रहा, लेकिन अपना दो सौ प्रतिशत टास्क के अंदर बार बार वो आदमी दे रहा था सुपर एनर्जी के साथ में। सिद्धार्थ को आकर के ये भी कहा, सिद्धार्थ यार आज तुम्हें तो मेरे लिए बोलना पड़ेगा ना यार, मैं जीत के आया हूं अपने तरीके से और मैं अपने कपड़े अर्न करके पहन रहा हूं तो मुझे ज़्यादा मजा आ रहा है। वहीं कैमरा पर बैठ करके ये आदमी खुद से जब बात कर रहा होता है, स्ट्रेटजीज बना रहा होता है, जब सबके साथ प्लानिंग कर रहा होता है, तो यार शाइन कर रहा होता है, ज़बरदस्त लगता है आदमी। वहीं पर उन्होंने जब अपनी कहानी सुनाई कि मैं अपने डॉग्स को, अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में बताते हैं जो अब शादी कर चुकी है, उनको एक लड़की भी है, इन्होंने बताया, बोला नाम मैं नहीं लूंगा नेशनल टेलीविजन पर, that is also very good, commendable. उन्होंने कहा कि मेरे डॉग्स को तीन तीन चार चार दिन वो भूखा शेड्स में छोड़ देती थी सिर्फ मुझे तंग करने के लिए। तो दिस गाय इज फैबुलस, जिसके पीछे बहुत सारी कहानियां होती है ना दोस्तों, वो बहुत रग्ड सा होता है, वो बहुत रॉ सा होता है और वो एक ज़बरदस्त होता है दोस्तों, और पॉलिश करते एक डायमंड बाहर आता है। मैं ये कह रहा हूं कि पूरी तरह से खूबियों के साथ पैक्ड है आदमी, ये विनर बन सकता है, जबरदस्त है। देखते हैं लेकिन आगे खेल में क्या होता है, क्योंकि कल हम पिछले दो दिनों से हम राहुल की बहुत तारीफ कर रहे थे और आज रॉयल राहुल जिस तरह से हंगा है, मतलब जिस तरह से उसने <laughs> गया है वो वो बहुत ही गंदा था, बहुत ही ज़्यादा गंदा था। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, गंदे की बात ही चल रही है तो Nikki tamboli पे आए थे कि Nikki tamboli ने फिर घर का तंबू बना दिया और सब लोगों को एक तंबू में बंद करके आइसोलेशन में एक बार और ले लिया, क्योंकि बिकॉज आपने देखा जैस्मिन ने कह भी दिया था कि पहले ये कपड़ों के लिए बहाने बनाती थी और अभी एक बहाने बना रही है खाने के लिए। खाने के लिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से निक्की के वर्डिक्स में कि मुझे
मेरा स्टैंड पे रहना पसंद है, मुझे कोई बात समझाओ।
राहुल ने उसको समझाया कि बोला बेटा तुम कभी कभी थोड़ी जिद्दी होती हो,
मेरे को एडवाइस करने की कोशिश मत करना, मैं जो करती हूँ सोच समझ के करती हूँ, बहरा जो है वो बहरा है।
और जान उसके पीछे पीछे कह रहा है जान जो तुमने कह दिया वो बिल्कुल सही है, <laughs> तुम बिल्कुल सही कह रही, मैं तुम्हारे साथ हूँ। वो बच्चा बेचारा समझ ही नहीं रहा यार, उसके साथ गलत होता जा रहा है। लेकिन क्या कर सकते हैं दोस्तों, लिखा हुआ है मोहब्बत के अंदर निक्की दिल तोड़ती आई है, एक नाम और उसने अपने हिसाब में बताई है, ये लिख गया उसका नाम। सो, तो निक्की ने पूरे घर वालों को तंग किया और अपने आप को कभी सीनियर माना, कभी अपने आप को अलग मान लिया। वहीं पे सिद्धार्थ कहते हुए देखे कि हाँ इसके अंदर पावर है, ये कर सकती है, अगर चाहे तो ये ऐसे कर सकती है। और गौहर और हिना कन्विंस नहीं थी, उन्होंने बोला नहीं हम इस चीज़ के लिए कन्विंस नहीं है, पर हमें पता नहीं है, इसलिए अगर ये चाहे तो कर सकती है। वहीं बाकी के लोगों ने समझाने की कोशिश की अभिनव को, पवित्रा ने स्पेशली स्टैंड लेकर के बोला अगर वो नहीं कर रही तो हम लोग वैसे क्यों रहे हैं, आप अपनी ड्यूटीज़ पे तो फोकस करें। तो उससे पवित्रा ने ये कहना चाहा कि if one girl is not doing her duty properly तो हम तो घर का डेकोरम बनाए, तुम तो सालों पहले काम करो फिर किसी और के ऊपर इल्जाम लगाना। और ये पवित्रा का कहना बिल्कुल ठीक था। पवित्रा ने अल्टीमेटली कहा मैं चॉपिंग कर लेती हूँ, और सो जो Nikki tamboli चाहती थी वो हो गया। और 10 से 15 मिनट का फुटेज, फुटेज वो आज भी खा गई। हालांकि रुबीना उसे खाने नहीं देती, मगर इस बीच एक बहुत अच्छा सीन था अगर आपने देखा हो तो। एजाज की एक छोटी सी एक कमी बताता हूँ। एजाज ये कह रहे थे शहजाद को इस एपिसोड खत्म होते टाइम, यार ये मेरे दोस्त की बहन है यार, मैं इससे बात करना चाहता हूँ, ये मेरे से बात करती ही नहीं है। अगर आपने उस समय उनका फ्लो देखा हो तो वो कोई तीसरा ही टोन था एजाज का, एकदम अलग ही डिफरेंट, कि मैं बात करना चाहता हूँ करती नहीं मेरे दोस्त की, मतलब मेरी दोस्त है अभिनव, हम लोग कॉमन फ्रेंड्स हैं, मेरी भाभी हुई है, जबकि भाभी को आप बार बार आके छेड़ते हो, कान के पास आके छेड़ते हो, जोर जोर से चिल्लाते हो। और अभिनव ने उनके जेस्चर्स भी करके दिखाया कि यार ऐसे ऐसे करके लड़की से बात करेगा तो लड़की कैसे करेगी तुझसे बात, हाँ तू भी तो थोड़ा तरीके से बात कर। सेम चीज Jasmin bhasin ने भी कही कि मेरे मुंह के एकदम पास आकर के बोलना शुरू होते हैं, मुझे थ्रेट करने की कोशिश, मुझे इन्होंने डराने की कोशिश की जैसे मैं घबरा जाऊं। तो सिद्धार्थ ने बोला तू डरी क्या, तू नहीं डरी ना, बस परफेक्ट खेल बिंदास, जैसे करना है वैसे कर ले। तो अब आते हैं दोस्तों Pavitra puniya और रुबीना के टास्क पर। रुबीना जैसे ही टास्क, हालांकि पहले आज हमें biggboss भैया ने क्या सिखाया, आज हमें biggboss भैया ने ये सिखाया तुमको तुम्हारे कपड़े चाहिए तो लोगों के कपड़ों को आग लगा दो, जंगल के अंदर आग लगा दो, मार दो एक दूसरे को, कुछ भी करो तुम्हें तुम्हारे कपड़े मिलेंगे तभी, और दूसरे के हम खा जाएंगे। अब बताओ दोस्तों, अगर आपको बहुत क्लियरली ये कहा हुआ हो कि तेरे कपड़े तुझे दे दूंगा दूसरे को नहीं दूंगा जो हार जाएगा, तो बाबू किस हद तक आदमी जा सकता है। पूरी चिट्ठी तुम कोई आदमी सुनाता नहीं है, कितनी दर्द भरी कहानी है अंदर के लोगों को। ये आदमी क्लियर क्लियर कह रहा है मारो मरो कुछ भी करो, हमका भैया कंटेंट चाहिए, हमें कॉन्टेक्ट, हमें जब तुम मसाला नहीं दोगे तो हमका मज़ा ना आएगा बाबू। और कर किसके लिए रहा है? biggboss तुम्हारे लिए। तुम biggboss के अंदर से कोई गलती मत निकाला करो, ये आदमी कर क्या रहा है खुद के साथ, ये अब्बू देखो ये कर क्या रहे हैं अपने साथ में। चलो वहीं पर दोस्तों आप लोग देखोगे कि जब ये शुरू हुआ Pavitra puniya और उन्होंने बहुत कॉमेडी के साथ में, रुबीना बहुत अच्छे से एंटर होती है, मस्तियां करती है, मज़े खड़े कर देती है टास्क के अंदर और फिटनेस अपनी दिखाते हुए पवित्रा और उन्होंने बहुत स्पॉन्टेनियसली खेला। हालांकि एक बात अलग है, दोनों बहन आओ बहन चुगली करें, मैं दोनों कोने कोने में जाकर थी, इसने मेरे रामबूटे मारे, इसने मेरे खरोंचे मारी हैं, मैं इसको कहीं का नहीं छोड़ूंगी, ध्यान रखना। शहजाद को कह रही थी रुबीना, वहीं पे वो कह रही थी इसने रेड जोन में हाथ डाल दिया, पवित्रा कह रही थी इसने मेरे जो मारा है ना, इसने रेड जोन में हाथ डाल दिया। भैया लड़की खतरनाक है, मैं तुम्हें सच्ची बता रहा हूँ। स्टैचू बाहर जो पुतला पड़ा है, पुतले को पपिया दे रही है, पुतले से बातें कर रही है, पुतले को अकेले में समझा रही है तू और मैं मिलके जीतेंगे, इस खेल के विजेता हम बनेंगे, मेरे पाले में वो तो आया नहीं है एजाज, ना कोई दूसरा आ रहा है, मैं पुतला। अब पता चला थोड़े दिनों में पुतला घूम रहा है घर में, <laughs> पुतला घर में चल रहा है। भाई ये लड़की कुछ भी कर सकती है, आज पुतले को कन्विंस करके ही टास्क जीत गई। <laughs> मेरे को बड़ा डर लगता है भैया इन बातों से। ये ऐसे लोग मतलब वैसे घर में नॉर्मल घूम रही है, सिद्धार्थ उसको कह रहा है याद करो, याद करो तुम 2010 में कौन थी, 2010 वाली पवित्रा बाहर आ जाओ। कह रही मैं अब लॉजिकल हो गई हूँ, टाइम में फ़र्क आ गया। कह रहा नहीं यहाँ पर कोई हरे रामा हरे कृष्णा नहीं चल रहा, पता नहीं क्या नहीं चल रहा, तुम खतरनाक हो जाओ, तुम जंगली बन के बाहर आओ। <laughs> सिद्धार्थ ने उसको समझा दिया। दोस्तों वहीं बार वहीं पर दिल को छूने वाली एक बहुत बेहतरीन चीज़ दिखी हमको। Sidharthshukla अपने फादर के बारे में स्टोरी सुना रहे थे। दोस्तों मैं इस इंसान से इसीलिए प्यार करता हूँ, आज थोड़ा सा और अटैचमेंट बढ़ा। कल तक ये अपनी मम्मी के लिए बहुत प्यार दिखा रहा था, तो मैं भी अपनी मम्मी से बहुत प्यार करता हूँ। आप सभी लोग करते हो, लेकिन हम लोग को मौका मिला है किसी फ्लोर पे आके जाहिर करने का, जिस तरह आज सिद्धार्थ ने किया और मैं पहले कर चुका हूँ। तो सिद्धार्थ ने अपने पापा की जो स्टोरी सुनाई ना दोस्तों, मतलब was as it is with my family. मेरी सिस्टर शादी करके चली गई, वो कह रहा है फादर को स्ट्रोक आया, मेरे फादर को भी स्ट्रोक आया, हमारे फादर ने हमारे लिए बहुत कुछ किया। मेरे फादर ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, he was a hunk giant man, और पर उन्होंने सारे बच्चों को बहुत बेहतरीन परवरिश दी, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया, सबके लिए सब कुछ किया और तब तक करते रहे जब तक वो जिंदा थे। और दोस्तों मैं आपको सच बता रहा हूँ कि मैं पचास रुपए का कोई परफ्यूम भी गिफ्ट नहीं कर पाया अपने फादर को, कोई फिफ्टी रुपीज़ की भी कोई चीज़ गिफ्ट नहीं कर पाया और वो चले गए। तो देखो यार क्या होते हैं पेरेंट्स यार। और सिद्धार्थ ने एक और चीज़ कही कि जिनके पास दोनों हैं वो लोग बहुत ज़्यादा लकी हैं। दोस्तों आप बहुत ज़्यादा लकी हो, आपके पास अगर पापा मम्मी दोनों हैं तो। पता है मैं नहीं कहता कि इस एक्सपीरियंस को कैसे कौन कब कैसे कहाँ फेस करेगा, मगर ये एक्सपीरियंस बहुत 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 ज़्यादा डरावना होता है। आपके पास दुनिया की सारी खुशी होते हुए भी आप चाहते हो उस इंसान को दिखाना जो किसी बिना निष्ठा के, किसी भावना के, किसी लालच के, किसी तरह की भी, किसी भी लालच के आपसे दिन रात चौबीस घंटे मोहब्बत करते हैं दोनों लोग, आपके पेरेंट्स कहते हैं जिनको आप। दोस्तों ये बहुत ज़बरदस्त होते हैं, उम्दा होते हैं। लड़की के पैदा होते ही तो बाप जो कॉम्प्रोमाइजेज अपनी ज़िंदगी के अंदर करना शुरू करते हैं, पूछो मत इनकी यार, इनमें खुशबू है, इनमें एक महक है, इनकी बातें करते ही मतलब मज़ा आया था। तो मुझे सुन के बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और गौर और हिना ने उसको बहुत बेहतरीन तरीके से सपोर्ट किया। टास्क होने से शुरू होते हुए भी आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि सिद्धार्थ कैसे कह रहा था कि इनको कुछ भी करने देना, गौर तो बीच में बताना है। I love you Gaur. Gaur को देखो आप, गौर ऐसे फील करती थी जैसे उसके बच्चे मैदान में लड़ रहे हैं और माँ देख नहीं पा रही है। वो ऐसे बार बार उसके एक्सप्रेशन, अल्लाह कुछ हो ना जाए, मतलब वो ऐसा फील करती है यार, मतलब सच ए ऑनेस्ट सोल, ज़बरदस्त लड़की है वो। सिद्धार्थ तड़का डालना चाहता है, वो ऑनेस्टी से गेम को खेलना चाहती है। वहीं हिना का एक अपना अपना स्टैंड है यार। ये क्रिएटिव्स भी ज़बरदस्त है यार, लोगों को लेकर आते हैं, चाहे मैं नहीं हूँ शो के अंदर पर मैं खेला आज, मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया इन चीज़ों को देख करके। वहीं पर दोस्तों बाद में शहजाद को निशांत ने पैर मारा, फिर निशांत ने शहजाद को पैर मारा, अंटी अंटी दोनों भाई खेले और इस अंटी अंटी में शहजाद ने बहुत बढ़िया वाला दिमाग भी लगाया था। शहजाद ने अपने पूल के अंदर वेट डाल के चीज़ को डाल दिया। जिस जिसको लगता हो कि शहजाद से प्रॉब्लम है Sidharthshukla को, तो उन लोगों को आज थोड़ी सी क्लियर हो गई होगी कि प्रॉब्लम नहीं है। शहजाद ने जब उससे एडवाइस मांगी, he is a guy like that who is not buttering you, not happy करोइंग you, not always खुश करोइंग you, he is just like that. हाँ ठीक है कर ले, हाँ ठीक है, ठीक है कर सकता है तो कर सकता है, हाँ ठीक है कर ले, कर ले। और उन्होंने वो का वो किया। वहीं पर जब निशांत पेड़ पर चढ़, पेड़ पर, पेड़ पर क्या होता है, पेड़ पर, पेड़ पर चढ़ रहे थे, तो सिद्धार्थ ने कहा चढ़ चढ़ चढ़, कुछ भी कर, जीतो, छल बल दल गल बल, कुछ भी, मुझे तो कंटेंट चाहिए, मुझे तो बस चाहिए कि गेम में कुछ गर्मी है, तो वो वाली गर्मी वहां पर दिखी। और दोस्तों बहुत बेहतरीन तरीके से निशांत वहां जीत गए। हालांकि दोनों जनों ने comedy circus Kapil show miss करवाया हमको, तो मतलब दिखा दिया हमको, पर यहाँ पर ये वाली चीज़ होती हुई दिखी। अभिनव और रुबीना के अंदर बहुत तेज दिमाग है, आप लोग ध्यान रखना। और Nikki tamboli को कुछ आता नहीं है इसलिए वो एडामेंट हो जाती हैं। इन्होंने भी कह दिया कि वो तरीके से लड़ती हैं, जानबूझ के लड़ती हैं। जैस्मिन को भी समझ में आ गया। जैस्मिन कल की बात से थोड़ा सा टास्क को लेकर के भी फिलहाल घबरा गई हैं, लेकिन, लेकिन Jasmin bhasin बहुत बेहतरीन खेलेंगी। एजाज बहुत ज़्यादा खुश हैं अपने टास्क को करने के बाद में।
जान का तो जानशीन मैदान बसीन पता नहीं क्या हो गया है, अल्लाह फल्ला इधर उधर अल्लाह।
राहुल ने आज बहुत डिसअपॉइंट किया, बहुत बेकार खेले और ये प्रूव भी किया कि वो खिलाड़ी नहीं है। हिना और गौहर
दोनों को Sidharthshukla ने पूल में धक्का दिया। अगर तुम लोग कुछ चाहो तो जानते हो तो सीज़न एट में गौहर पानी से, सेवन में बहुत पानी से डरती थी, बाबा बहुत डरती थी, पर और सिद्धार्थ ने धक्का दे दिया। गालियाँ बोलो उसको, पीछे पड़ जाओ उसके हाथ धो के, चाहे गौर नहीं पड़ी तो भी तुम पड़ जाओ। अब मैं कह रहा हूँ तुम्हें तो अल्लाह तौबा, पीछे पड़ जाओ उस आदमी के।
मैं देख रहा हूं कि कुछ सी ग्रेड टाइप्स, एक आधा कोई रिव्यूअर उल्टा सीधा मेरे बारे में बोलने की कोशिश कर रहा है अपने रिव्यूज़ में। मुझे किसी ने एक कट भेजा था, सुबह सुबह मैं नींद से उठा और उस आदमी का मुंह देख के मुझे थोड़ा सा ऐसा फील हो रहा था, पर मेरे फ़ोन पे हो जाता, फ़ोन तो बहुत महंगा है उसके मुंह से मेरा। पता नहीं कुछ भी बोलते हैं, किसी के लिए गंदा गंदा बोलते हैं। भाई क्या खाते हो, भाई क्या खा रहे हो, अच्छा खाना खाओ, अच्छी अच्छी चीज़ें आएंगी, अपने माँ बाप से प्यार करो, आसपास वाले लड़के लड़कियों से प्यार, हर लड़की से नहीं, आसपास वाले घर के सदस्यों से प्यार करो, फैमिली से प्यार करो। ये कहाँ से कुंठा वाला जहर लेके आ रहे हैं, यहाँ से ला रहे कुंठा वाला जहर। कुंठा वाले जहर से आया दोस्तों, घर के अंदर और बहुत सारे लोग आने वाले हैं, नई नई लोग आने वाले हैं, नए नए लोग आने वाले हैं। मैंने कहीं पर देखा था, मैं नाम भी नहीं लूंगा, मतलब कई लोग आने वाले हैं और shehnaazgill आने वाली है। shehnaazgill भी दोस्तों घर के अंदर आने वाली है, कलर्स के लिए एक शूट कर रही है तो फॉर श्योर इसी शो में आ रही होंगी। और और भी लोग आने वाले हैं, पारस भी आने वाला है, और लोग आने वाले हैं शो के अंदर, तो आपको बहुत नए नए चेहरे और दिखेंगे। asimriaz का मुझे अभी तक आइडिया नहीं कि वो आने वाला है नहीं आने वाला है, पर मैंने कहीं सुना है कि शायद वो भी आ सकता है। मज़ा आएगा, आसिम भी गेम के अंदर आता है तो, लेकिन शायद तब तक इन लोगों का टाइम हो चुका होगा जब नए लोग आएंगे। सो दोस्तों आज के टास्क के अंदर हम पर्टिकुलरली किसी पे ब्लेम नहीं कर सकते कि कौन गलत था। आप सोचो कि फिर मैं डिप्लोमेटिक हो रहा हूँ या फिर मैं बच बचाता हुआ जा रहा हूँ, तो राहुल गलत था, मैंने आपको बोल दिया। निशांत और शहजाद के बीच में अगर देखा जाए तो शहजाद के डायलॉग्स और काउंटर डिलीवरीज बहुत ज़्यादा तगड़ी थी कि देखो खींच के ले जाऊंगा यहाँ से। वो लड़का बात बहुत अच्छी करता है, पहले सीजन्स घोट के आया है, परमानेंट दुश्मनी बना चुका है निक्की के साथ में, तो वो चीज़ उसको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। निशांत और इसकी भी दुश्मनी स्टैब्लिश होती जा रही है, तो ये भी मेकर्स को बहुत काम आने वाली है, क्योंकि आप लोग देखोगे तो ये कंटिन्यू चलेगी और कंटिन्यू चलेगी तो फिर आगे जा ही जाएंगे, जा ही जाएंगे। अब जो जान का प्यार है उसकी तो नुमाइश सारे देश में हो चुकी है, सब लोग अपने अपने घरों में बेइज्जती कर रहे हैं। पवित्रा को तो कोई बाहर कर नहीं सकता, पुतलों से बातें करती है वो, पुतला दोस्त है उसका, कैसे बाहर करोगे उसको बताओ। हमारे सीजन में स्वामी ओम फिनाले तक नहीं निकला था, ये पुतले से बात कर रही है। स्वामी ओम तो हम फिर भी हमसे करता था। ये बाबू पवित्रा बाहर नहीं होनी है, पवित्रा ग्रजेस भी पालती है, ऐसे नाखून लगाए कह रही है रेड जोन में आ गई है, इसको मैं दिखाऊंगी। तो अब biggboss तो खुद चाहता है ये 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 कुशल पिटने वाली अम्मा तो खुद दिखाना चाहती है तुम लोगों को कि क्या क्या कर सकती है।
सो दोस्तों खिलाड़ी बहुत इंटरेस्टिंग है। वहीं पर Jasmin bhasin यूं बारूद की तरह आगे बढ़ती है और फिर थोड़ी देर बाद में फिर होकर कहती है मेरे को तो डर लग रहा है। फिर जैसी झ-, झगड़ा होता है तो एकदम झपाट करता हुआ झपट्टा मारती है लोगों के ऊपर। तो भाई साहब खिलाड़ी तो छांट छांट के लाए biggboss. अब देखो धीरे धीरे कैसे निकल के बाहर आते हैं। राहुल वैद्या समझ में नहीं आ रहा, कोई किसी को समझ में नहीं आ रहा। चलिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा प्यार कीजिए, स्पेशली अपने मम्मी पापा से बहुत ज़्यादा प्यार, मतलब पेरेंट्स हमारे बड़े ग्रैंड फादर ग्रैंड मदर भी होते हैं, नाना नानी भी होते हैं। अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा प्यार कीजिए। अगर आपको कोई छोटी बहन है तो उसकी खुशियाँ पूरी करने की कोशिश कीजिए, उसके कुछ सपने हैं तो उनको पूरा करने की कोशिश कीजिए। आप घर के बड़े सिर्फ इसीलिए नहीं है कि आप प्रिंसिपल्स, प्रोटोकॉल और चीज़ों को ही, अ, तरीके से चलाते हुए रहें। आप थोड़ा सा ब्रॉड माइंडेड बनिए, आप उड़ने दीजिए चीज़ों को, आप अपने भाई बहनों को सपोर्ट करके देखिए, अगर वो कल कुछ बन जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा दुआएं देंगे। मैं manu punjabi, आपका दोस्त, आपका होस्ट। प्यार करो बेशुमार लोगों से। Love you guys, manu punjabi.